Hello dear students, welcome welcome, स्वागत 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 करते हैं आप सभी का Unacademy official YouTube live channel Unacademy Indradhanush पर, जहां पर हम करते हैं अपकमिंग SSC exams की प्रिपरेशन। तो हमारी ये जो सीरीज चल रही है वो geography की चल रही है। geography का कंप्लीट हम आपको Theory पढ़ाने वाले हैं with animation, with diagram, with map, जिससे आपको क्लास में ही सारी चीजें जो है याद हो जाएंगी। तो Theory प्लस कंसेप्ट है ना, आपको हमारी क्लास में देखने को मिलेगा, कंप्लीट टॉपिक क्लैरिटी देखने को मिलेगी और आपका geography बहुत ही अच्छे से स्ट्रक्चरल है ना विथ मैप तैयार हो जाएगा। तो आपको वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, वीडियो अंत तक देखना है, है ना। सबसे पहला जो हमारा चैप्टर है भारत का विस्तार। अभी तक हम भारत के विस्तार में बहुत कुछ पढ़ चुके हैं, ठीक है ना। अगर आपने पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइएगा और ये वीडियोस देख लीजिएगा, है ना। अब हम चलते हैं आगे। तो जो हमारे सेशंस हैं आप अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए कि सर बहुत ही अच्छी मेहनत कर रहे हैं, बहुत अच्छा कंटेंट है सर का, बहुत अच्छा एनिमेशन है, बहुत अच्छा प्रेजेंटेशन तैयार किया है और बहुत ही अच्छी अच्छी बातें सर हमको बताते हैं, क्लास में चीज़ें याद करा देते हैं। तो आप जो है हमारी वीडियोस की लिंक जरूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ठीक है ना। चलो तो हम शुरू करते हैं। हमारा जो सबसे पहला फैक्ट है, आप देख पा रहे हैं सिक्किम, है ना, सिक्किम देख पा रहे हैं। आपसे पूछा जाता है कि भारत के ऐसे राज्य जो कि सबसे ज्यादा पड़ोसी देशों से सीमा साझा करते हैं, तो आप देख पा रहे हैं सिक्किम। सिक्किम जो है उत्तर में, सिक्किम उत्तर में चाइना। अगर अपन पश्चिम में देखें तो सिक्किम हमारा जो भारत का राज्य है वह पश्चिम में नेपाल, और पूर्व में, पूर्व में देखें तो भूटान, भूटान देश से जो है सीमा साझा करता है। यानी कि भारत का हमारा सिक्किम राज्य तीन देशों के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। अगला हमारा जो यहाँ पर राज्य है वो है आपका लद्दाख, है ना। हमने देखा था ना 31 अक्टूबर 2019 को लद्दाख को जम्मू कश्मीर से अलग करके एक नई यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है। ये सारे फैक्ट हमने पढ़ लिए हैं, अगर आपने पीछे वाली वीडियो नहीं देखी है तो जाकर जरूर देखिएगा, है ना। तो जो हमारा लद्दाख है, अगर आप लद्दाख को ध्यान से देखें तो लद्दाख की सीमा चाइना से भी लग रही है, अफगानिस्तान से भी लग रही है और पाकिस्तान से भी लग रही है। तो लद्दाख राज्य की सीमा भी तीन देशों से लग रही है, चाइना, अफगानिस्तान और पाकिस्तान, ठीक है ना। उसके बाद हम देखते हैं पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल आप देख पा रहे हैं, है ना, पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की सीमा भी अगर हम देखें तो यहाँ पर ये जो पश्चिम बंगाल है थोड़ा सा ऊपर तक जाता है, है ना। पश्चिम बंगाल की सीमा बांग्लादेश, बांग्लादेश से भी लगती है, इधर से आप देख रहे हैं नेपाल से भी लगती है और भूटान से भी लगती है। तो चलिए एक बार फिर से फैक्ट हम जान लेते हैं, है ना। Sikkim surrounded by Nepal, China and Bhutan. Sikkim surrounded by China, Nepal and Bhutan. West Bengal is surrounded by Nepal, Bhutan and Bangladesh. West Bengal is surrounded by Nepal, Bhutan and Bangladesh. और Ladakh is surrounded by China, Afghanistan and Pakistan. Ladakh surrounded by China, Afghanistan is Pakistan, ठीक है ना। तो ये सारे के सारे आपको जो है फैक्ट याद हो जाना चाहिए क्लास में ही, ठीक है ना। अब हम चलते हैं, हमारा अगला जो फैक्ट होने वाला है वो क्या होने वाला है।
देखिए, हमारा भारत तीन तरफ से जो है समुद्र से घिरा हुआ है, या हम कहें तीन तरफ से जल स्तर से घिरा हुआ है। तीन तरफ से जल से घिरे होने के कारण हम अपने भारत को प्रायद्वीपीय भारत भी कहते हैं, है ना। प्रायद्वीपीय उस क्षेत्र को कहा जाता है जो तीन तरफ से जल से घिरा हो, ठीक है ना। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पर देखें, ये जो गुजरात हमारा जो राज्य है, यहाँ पर कौन सी खाड़ी हमको देखने को मिलती है? कच्छ की खाड़ी। कई बार हमने क्वेश्चन में लगाया है कि कच्छ की खाड़ी कहाँ पर लोकेटेड है, तो गुजरात राज्य। ये जो बीच में थोड़ा सा आपको ट्रायंगल दिख रहा है, इसके बीच वाले भाग को गल्फ और कच्छ कहते हैं, ठीक है ना। उसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं कि ये वाला जो बीच में जो गैप आ रहा है गुजरात के नीचे, महाराष्ट्र से थोड़ा सा थोड़ा सा निकट और दादर और नगर हवेली वाला जो एरिया है, है ना, ये वाली जो आपकी खाड़ी है, ये कौन सी खाड़ी है? तो अगर आपसे पूछा जाए तो ये आपकी खंबात की खाड़ी है। जब हम भारत की नदियां पढ़ते हैं ना, भारत की नदियां जैसे नर्मदा, ताप्ती, तो भारत की नदियां नर्मदा, ताप्ती जो कि आपकी पूर्व से पश्चिम की तरफ बहती है, है ना, ये कहां पर आकर गिरती है? तो हमारा आंसर क्या होता है? खंबात की खाड़ी में आकर गिरती है, है ना। यहाँ से नर्मदा नदी और ताप्ती नदी खंबात की खाड़ी में एस्चुरी बनाती हुई, ज्वारनद बुक बनाती हुई गिर जाती है, ठीक है ना। आगे हम देखते हैं, अगर आपसे पूछा जाए कि भारत और श्रीलंका, भारत और श्रीलंका के बीच में जो आपका जल वाला जो भाग है, है ना, यहां पर कौन सी खाड़ी है? तो हम यहाँ पे मन्नार की खाड़ी लगाएंगे, है ना। भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सी खाड़ी है? मन्नार की खाड़ी, ठीक है। आप इसको याद रखें। लोकेशन हमने आपको जो है बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर हम बता रहे हैं, बिल्कुल प्रेजेंटेशन के साथ, शानदार तरीके से, तो सारी चीजें यहीं पे याद हो जाएगी। हम देखते हैं कि पश्चिम बंगाल से थोड़ा सा साइड में और बांग्लादेश के नीचे हम बंगाल की खाड़ी देखते हैं, बे ऑफ बंगाल। अब आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे दो शब्द यूज हो रहे हैं, एक तो बे ऑफ बंगाल यूज हो रहा है और गल्फ और गल्फ भी यूज हो रहा है। गल्फ और बे, है ना, दोनों का ही मतलब खाड़ी होता है, हिंदी में दोनों का ही मतलब खाड़ी होता है, लेकिन यहाँ पे बे शब्द यूज हुआ और यहाँ पे गल्फ शब्द जो है यूज हुआ। तो आप याद रखें, बे ऑफ बंगाल, देखो जो बड़ी होती है, जो बड़ी होती है, गहरी होती है, साइज में बड़ी होती है, है ना, और गहरी होती है, वो हम जो है उसको बे शब्द से डिनोट करते हैं। और जो छोटी होती है, अमूमन छोटी होती है, उसे अपन गल्फ शब्द से डिनोट करते हैं। तो आप याद रखना, बे मतलब बड़ी खाड़ी और गल्फ मतलब छोटी खाड़ी, ठीक है ना। ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। अब हम आगे चलते हैं। कई बार एग्जाम में जो है पूछा गया है, क्या पूछा गया है कि भारत और श्रीलंका के बीच, है ना, भारत और श्रीलंका के बीच कौन सी जल संधि है? तो हम लगाते हैं ना पाक जल संधि है, पाक स्टेट है। तो आपको यहाँ पर याद रखना है कि भारत और श्रीलंका के बीच में जो जल संधि है उसे पाक जल संधि कहा जाता है, ठीक है ना। और हमने यहाँ पे कौन सी खाड़ी याद किया था?
भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सी खाड़ी है? तो हमने देखा था मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, ठीक है ना, आपको याद रखना है। भारत और श्रीलंका के बीच में जो जल संधि है उसे पाक स्ट्रेट कहा जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपने सेट में लगाया होगा, है ना। तो मजेदार तरीके से बहुत ही अच्छा हमने प्रेजेंटेशन बनाया है, आपको सारी चीजें हम यहीं पे याद करा देंगे मैप के थ्रू, सब आपको यहीं पे याद हो जाएगा। आ, फिर हम देखते हैं कुछ अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं जिनको आप डुरंड रेखा, है ना, मैकमोहन रेखा, रेडक्लिफ रेखा के नाम से जानते हैं। ये तो हमने पढ़ लिया था, एक बार अपन रिवीजन कर लेते हैं। आपसे पूछता है डुरंड रेखा किन दो देशों के बीच में है? तो डुरंड रेखा जो है वह पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की रेखा है, है ना। जब हम पासेज पढ़ते हैं, हम जब दर्रे पढ़ते हैं, तो हम एक क्वेश्चन करते हैं कि खैबर दर्रा, खैबर दर्रा किन किन दो देशों के बीच में है? तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में खैबर दर्रा है। आर्य कहाँ से आए थे? आर्य खैबर दर्रे से ही भारत में प्रवेश किए थे, मध्य एशिया से वो आए और खैबर दर्रे से भारत में उन्होंने प्रवेश किया। तो हिस्ट्री हिस्ट्री भी हमारा पैरेलल चल रहा है, आप रेगुलर जो है हमारी क्लासेस अटेंड करते रहें, बहुत अच्छे से हम बच्चों को जनरल अवेयरनेस करा रहे हैं, ठीक है ना। चलिए, तो डुरंड रेखा जो है वह currently boundary line between Pakistan and Afghanistan, है ना। और ये अठारह सौ तिरानवे में this line was named after Sir Mortimer Durand, इन्हीं के नाम से जो है ये डुरंड लाइन रेखा पड़ गया, the foreign minister of British India, ठीक है ना। सन वन आपको याद नहीं रखना है, डुरंड रेखा बस आपको याद रखना है, यही फैक्ट बनता है। अमूमन लंबाई भी नहीं पूछता है आपसे कि इसकी जो कुल दूरी है, कुल लंबाई कितनी है, ये भी नहीं पूछता है, ठीक है ना। बस यही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है कि डुरंड लाइन किन दो देशों के बीच में है। आगे चलते हैं, अब जो है सबसे इंपॉर्टेंट है ना, <clears throat> हमारा छोटा, आप इसको छोटा बेटा बोलते हैं, छोटा भाई बोलते हैं, है ना, या आप कुछ भी बोलते हैं। और सबसे प्यारा हमारा जो पड़ोसी है वो पाकिस्तान ही है, है ना। तो भारत और पाकिस्तान के बीच में जो लाइन बनी हुई है वह है रेड क्लिफ लाइन, है ना। और हमने देखा था ना three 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 two three, three three two three total हमारी अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई है, और जो है आपकी रेड क्लिफ लाइन आपका भारत और पाकिस्तान के बीच की अंतर्राष्ट्रीय सीमा को कहा जाता है, है ना। This line determines the boundaries between India and Pakistan. This range is three three one zero, है ना। देखो ये क्योंकि मामला डिस्प्यूटेड है, आप तो जानते हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर विवाद चलता रहता है, तो कहीं कहीं पे आपको थ्री थ्री टू थ्री देखने को मिलता है, कहीं कहीं पे आपको थ्री थ्री वन जीरो देखने को मिलता है, है ना। पिछली बार हमने जब अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं पढ़ी थी तो भारत और पाकिस्तान के बीच में जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है उसकी कुल लंबाई थ्री थ्री टू थ्री किलोमीटर थी। तो आप इसमें परेशान ना हो क्योंकि मामला डिस्प्यूटेड चलता रहता है ना। चलिए, this range is इतनी है। और अगस्त पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस जब विभाजन हुआ था भारत का, तो सर रेडक्लिफ सर रेडक्लिफ ने ही डिटरमाइन किया था इस लिमिट को, है ना, इसीलिए इन्हीं के नाम से रखा गया है। अब अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि भारत और चाइना के बीच में जो अंतरराष्ट्रीय सीमा है है ना, उसे क्या कहा जाता है? तो मैकमोहन कहा जाता है, मैकमोहन, है ना। इसकी जो कुल लंबाई है 700 किलोमीटर। लेकिन एग्जामिनर क्वेश्चन ये पूछता है कि भारत और चाइना के बीच में जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, जो मैकमोहन रेखा है, है ना, वो भारत के किस राज्य से आ, आ, जो है हम डिनोट करते हैं? तो हम यहाँ पर देख रहे हैं अरुणाचल प्रदेश। आपको ये फैक्ट याद रखना है, ठीक है ना, खासकर नए बच्चे। देखो जो फ्रेशर होते हैं ना, उनको फैक्ट्स पता नहीं होते, उनको लोकेशन पता नहीं होती, इसीलिए इतनी मेहनत की जा रही है, है ना, प्रेजेंटेशन के साथ। चलिए, तो मैकमोहन रेखा जो है अरुणाचल प्रदेश, आप याद रखें। अब हम देख लेते हैं 700 किलोमीटर लंबी ये जो लाइन है उसको प्रिपेयर किया था सर हेनरी मैकमोहन ने, जो कि एक ब्रिटिशियन थे। 1914 की ये बात है, जब इंडो चाइना जो है वॉर चल रही थी, तो इन्होंने जो है जो बॉर्डर पे डिस्प्यूटेड हो रहा था, यानी कि विवाद वाली स्थिति थी, उसको सुलझाया और इन्होंने जो है मैकमोहन लाइन बना दी, ठीक है ना, हेनरी मैकमोहन। आगे हम चलते हैं। देखो अब यहां से जो क्वेश्चन है सबसे ज्यादा बनते हैं। अगला जो हम फैक्ट पढ़ने वाले ना, यहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं। हम यहां पर पढ़ेंगे टेरिटोरियल जोन, हम पढ़ेंगे कंटीजीनियस जोन, हम पढ़ेंगे एक्सक्लूसिव जोन। यहां से बहुत क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में कई बार इसको किया है। आप थोड़ा सा यहाँ पे इसको ध्यान से देखिएगा, ये जो रेड लाइन जा रही है, हमने सिर्फ इसको समझने के लिए बनाया है। समझने के लिए कैसे बनाया है कि जो भारत की कोस्ट लाइन है, भारत की जो कोस्ट लाइन है, इससे 12 नॉटिकल माइल, इससे 12 नॉटिकल माइल की दूरी को हम प्रादेशिक समुद्री सीमा कहते हैं, टेरिटोरियल हम जोन कहते हैं, या टेरिटोरियल सी भी इसको आप कह सकते हैं, ठीक है ना। आपसे पूछता है कि ये प्रादेशिक समुद्री सीमा हमारे जो तट रेखा है, कोस्ट लाइन जो है, जो आधार रेखा है, उससे कितनी दूरी पर है? तो ये जो लाइन है हमारी, ये 12 नॉटिकल मील दूरी पर है ना। समुद्री दूरी को नॉटिकल माइल से देखा जाता है। एक नॉटिकल माइल एक दशमलव आठ पांच दो किलोमीटर के बराबर होता है। ये सारी चीजें तो हमने आपको बहुत अच्छे से याद कराई हैं, ठीक है ना। अब देखो अगली हम लाइन देखते हैं, तो ये जो रेड लाइन है वो तो आपकी प्रादेशिक समुद्री सीमा हो गई, है ना। उसके बाद ये जो ग्रीन लाइन आप देख पा रहे हैं, ये आप इसमें क्या कीजिए, 12 में 12 और ऐड कर दीजिए, मतलब ये हो जाएगा 24 नॉटिकल माइल, है ना। कितना हो जाएगा? अब ये जो ग्रीन लाइन है इसे हम अविच्छिन्न मंडल या संलग्न क्षेत्र के नाम से भी जानते हैं। देखो कई बार अपन सेट में जो देखते हैं ना, कई बार तो हमें हिंदी में हिंदी में संलग्न क्षेत्र लिखा हुआ मिलता है, कई बार हमें आव, अविच्छिन्न मंडल लिखा हुआ मिलता है, लेकिन इंग्लिश में एक ही शब्द है, कंटीजीनियस जोन। हम जब भी प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तो प्रिपरेशन करने का मतलब क्या है? प्रिपरेशन करने का मतलब ही क्या है? जानना। हम फैक्ट्स को जानने की तरफ निकल रहे हैं, है ना। हम घर से निकल चले हैं, है ना, ज्ञान प्राप्त करने, यही तो प्रिपरेशन है। जब हम प्रिपरेशन करेंगे, चाहे आप फिजिक्स पढ़ें, बायोलॉजी पढ़ें, geography पढ़ें, आपको नए नए शब्द मिलेंगे, है ना। उन शब्द में आ, क्या क्या यहाँ पर कंसेप्ट्स हैं, क्या क्या फैक्ट्स हैं, वो हम पढ़ेंगे। तो परेशान ना हो, हमें सारा ही सब कुछ लेके चलना है, हिंदी भी और इंग्लिश भी। चलिए, कंटीजीनियस जोन जो है वो आपका चौबीस नॉटिकल माइल, कंटीजीनियस जोन जो है वो आपका कितना, तो यहां से यहां तक आपका जो दूरी हो जाएगा वो 24 नॉटिकल माइल हो जाएगा, ठीक है, ये आप याद रखें। अब आपसे पूछा जाता है एक्सक्लूसिव, है ना, ये जो आपकी यहाँ पर हमने जो ब्लू कलर की लाइन बनाई है, ये कौन सी लाइन होने वाली है? ये एक्सक्लूसिव होने वाली है, ठीक है ना। इसी को हम क्या कहते हैं, ये जो लाइन है ये हमारे भारत की जो तट रेखा है, जो आधार लाइन है, ये इससे 200 नॉटिकल मील की दूरी पर है। ये दूरी आपको याद रखना है, है ना, 200 नॉटिकल मील की दूरी पर। हम इसे कहते हैं अनन्य आर्थिक क्षेत्र, अनन्य आर्थिक क्षेत्र, exclusive economic zone, exclusive economic zone. इसको शॉर्ट में EEZ भी कहा जाता है, शॉर्ट में इसे EEZ भी कहा जाता है, ठीक है ना। तो हमने देख लिया red line is territorial zone, green line is अविच्छिन्न मंडल संलग्न क्षेत्र या कंटिन्यूअस जोन, और जो ब्लू लाइन है वो जो 200 नॉटिकल माइल की दूरी पर है वह EEZ यानी कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, है ना। अब ऐसा नहीं है कि प्रादेशिक सीमा को लाल कलर से दर्शाया जाता है, अविच्छिन्न को ग्रीन से और एक्सक्लूसिव को ब्लू से। ये सिर्फ समझने के लिए हमने बनाया है, है ना, कि ये सीमाएं कितनी दूर हैं, है ना, 12, 24 और 200 नॉटिकल मील। अब हम यहाँ पर देख लेते हैं कि प्रादेशिक जो समुद्री सीमा है, है ना, प्रादेशिक जो टेरिटोरियल जोन है, the territorial sea extends up to 12 nautical miles from the base line. इसको अपन बेस लाइन बोलेंगे, ये जो हमारे भारत की आ, समुद्री सीमा है, है ना। इंडिया हैज कंप्लीट आपका ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। देखो यहां पर क्या लिखा हुआ है कि यहां पर ये जो 12 नॉटिकल माइल की जो हमारी आ, आधार लंबाई से ये जो हमारी दूरी है, यहां पर भारत को संपूर्ण अधिकार है, है ना। भारत इस सीमा के अंदर कुछ भी कर सकता है, ठीक है ना, ये आपको जो है याद रखना है। आ, उसके बाद अगर हम यहां पर देखें, India has been given three types of rights in यहां पर कंटिन्यूअस जोन। देखो क्या क्या राइट मिले हैं, हमने 12 नॉटिकल मील में तो देख लिया कि संपूर्ण अधिकार है, कुछ भी करें हम। अब यहां पर जो हमारा 24 नॉटिकल माइल, यहाँ पर right to collect custom duty, हम कस्टम ड्यूटी टैक्स वगैरह वसूल कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है ना। राइट टू सैनिटेशन, हम यहाँ पे साफ सफाई वगैरह भी कर सकते हैं, हम यहाँ पे कर वसूल कर सकते हैं, ठीक है ना। Financial right, right to the business, यहाँ पे आप फाइनेंशियल वर्क भी कर सकते हैं, बिजनेस वगैरह जो भी आपको करना है, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए मछली, आप मछलियों का व्यापार कर रहे हैं तो वो आपका जो है बिजनेस में आ जाएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे, जो हमारा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है वहां पे हमें क्या क्या राइट्स हैं। यहाँ पे भी तीन प्रकार के राइट्स हैं। India can build new island up to 200 nautical mile. हम 200 नॉटिकल माइल तक कोई नया आइसलैंड बना सकते हैं, जैसे कि दुबई ने क्या किया, <clears throat> समुद्र में आइसलैंड बना दिया, बिल्कुल हम भी बना सकते हैं। Right to conduct scientific test, आप यहाँ पे साइंटिफिक टेस्ट कर सकते हो, आप अपना जो है परमाणु बम बना के यहाँ पे टेस्ट कर सकते हो कि ठीक बना या नहीं। आप जितनी भी मिसाइल्स वगैरह हैं जो आपने बनाई हैं वो आप यहाँ पे टेस्ट कर सकते हो। Full right to exploit natural resources, इस 200 नॉटिकल माइल के बीच में अगर आपको कोई भी प्राकृतिक संसाधन मिलते हैं, जैसे कि हम uh, सबसे ज्यादा तो हम तेल निकालते हैं समुद्र में से, सबसे ज्यादा क्या निकालते हैं हम, जो है नेचुरल ऑयल निकालते हैं, जैसे कि डीजल हुआ, पेट्रोल हुआ, है ना, हम सबसे ज्यादा जो है फॉसिल फ्यूल निकालते हैं, जीवाश्म ईंधन निकालने की कोशिश करते हैं, सबसे ज्यादा कंजप्शन उसी की है, है ना। तो ये 200 नॉटिकल माइल तक हमें ये सारे के सारे राइट मिलते हैं, है ना। अब आप बोलेंगे कि ये राइट्स देता कौन है, तो ये सारे के सारे राइट्स यूएन की तरफ से मिलते हैं, ठीक है ना। चलो ये याद हो गया, एक बार अपन फिर से देख लेते हैं। एक कंसेप्ट और है मुंबई हाई। मुंबई हाई देखो एक कंसेप्ट और है कि जो Mumbai high India largest oil and natural gas field है, फील्ड मतलब क्षेत्र, is located in the exclusive economic zone. देखो पैंसठ percent of the country's oil is produce from here, यानी कि अगर आपसे पूछे जो मुंबई हाई है, है ना, यहाँ पर अपना मुंबई है, और क्योंकि ये डायग्राम जैसे ऐसा नहीं कि हमने 200 नॉटिकल माइल इतना बना दिया तो वाकई में ये लाइन यहीं पर है, ये समझने के लिए था, है ना। तो मुंबई हाई करीब यहाँ पर पड़ेगा आपको, यहाँ पर पड़ेगा, है ना। और ये जो आपका मुंबई हाई है ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में आता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, अपने को ये याद करके चलना है। वो आपसे पूछेगा कि मुंबई हाई जहां से अपन जो है ऑयल एंड नेचुरल गैस की जो है जो भी हमारी डिमांड है उसको हम कंप्लीट करते हैं, तो वो आपका किस जोन में है, तो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है ना। चलो याद रखना, आप टेरिटोरियल जोन मत लगाना, आप जो है यहाँ पर एक्सक्लूसिव ही लगाना, ठीक है ना। उसके बाद हम चलते हैं आगे। अच्छा ये और आया है, एक बार इसको हिंदी में भी देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं, एक बार फिर से देख लेंगे तो ये याद रहेगा, है ना। आधार रेखा से समुद्र में 12 समुद्री मील तक प्रादेशिक समुद्र सीमा है। समुद्र में प्रादेशिक समुद्री सीमा 12 नॉटिकल मील तक भारत को संपूर्ण अधिकार है। हमने देखा ना कि भारत को संपूर्ण अधिकार है, इस 12 नॉटिकल मील में हम कुछ भी करें, है ना, ये हमारे अधिकार क्षेत्र में है। फिर हमने देखा यहाँ पर जो आविच्छिन्न मंडल है, सीमा शुल्क वसूली कर सकते हैं 24 नॉटिकल माइल तक, साफ सफाई का अधिकार है हमें, कारोबार करने का अधिकार है, वित्तीय अधिकार है, ठीक है ना। उसके बाद जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, यहाँ पे अपन जो है नए द्वीपों का निर्माण कर सकते हैं, वैज्ञानिक परीक्षण कर सकते हैं, प्राकृतिक संसाधन जितने भी होंगे वो सब हमारे ही होंगे। लेकिन इसके बाहर 200 नॉटिकल माइल के बाहर जो भी कोई नेचुरल सोर्स खोज निकालता है, कोई भी देश हुआ हो, दो सौ नॉटिकल माइल के बाहर जितना भी, अब जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे आके 200 नॉटिकल माइल के बाद 300 नॉटिकल माइल में जो है पाकिस्तान ने यहाँ पर तेल खोज निकाला, अब क्योंकि सारी मेहनत उसी की है तो वो उसी के नाम हो जाएगा, ठीक है ना। चलो आगे चले, आगे चलते हैं। अगला फैक्ट हमारा क्या होने वाला है, देखो अगला फैक्ट तो बड़े ही शानदार तरीके से आप जो है थोड़ा सा फोकस कीजिएगा, हर एक फैक्ट को हम एक से दो बार रिपीट करेंगे ताकि वो यहीं पर याद हो जाए, ठीक है ना। चलो अब चलते हैं हम हमारे अगले फैक्ट की तरफ। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस यहां से पूछे जाते हैं, है ना, यहां से पूछे जाते हैं।
आपने मिनिकॉय आइसलैंड को थोड़ा सा लोकेट करना पड़ेगा, मिनिकॉय आइसलैंड। उसके बाद यहाँ पर मालदीव आइसलैंड को आप लोकेट कीजिए, है ना। प्रेजेंटेशन का मतलब ही होता है कि आप चीजों को उनकी लोकेशन से याद कर लें। ये है आपका मिनिकॉय आइसलैंड, ये है आपका मालदीव आइसलैंड। आपसे पूछता है कि मिनिकॉय को मालदीव से अलग कौन करता है, तो आपको याद रखना होगा आठ डिग्री चैनल, आठ डिग्री चैनल। देखो अगर आपने पिछली वीडियो देखी है, अगर आपने पिछली वीडियो बहुत ही अच्छे से देखी है, तो हमने जो भारत का जो दक्षिणतम बिंदु है, है ना, वो आठ डिग्री और चार मिनट, आठ डिग्री चार मिनट लेटीट्यूड से शुरू होता है, याद है ना आपको। अब ये है आपका आठ डिग्री चार मिनट से थोड़ा सा नीचे आठ degree channel, आठ डिग्री चैनल मिनिकॉय आइसलैंड को मालदीव आइसलैंड से सेपरेट करता है, अलग करता है, है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट। उसके बाद हम चलते हैं आगे। अगला आपसे क्वेश्चन पूछता है कावारती। कावारती तो जानते हो ना, अंडमान निकोबार की राजधानी भी है, ठीक है ना। अंडमान निकोबार जो है सबसे कम पॉपुलेशन वाला यूनियन टेरिटरी है अंडमान निकोबार, सबसे छोटा यहाँ पर यूनियन टेरिटरी भी है, ठीक है ना, पॉपुलेशन से भी और एरिया वाइज भी, ठीक है ना। जो largest union territory area wise है वो कौन सा हो जाएगा? अगर अपन केंद्र में चलें, केंद्र में चलें तो दिल्ली हो जाएगा, पॉपुलेशन वहां पे सबसे ज्यादा है, है ना। चलिए, तो कावारती आइसलैंड, कावारती आइसलैंड को मिनिकॉय आइसलैंड से कौन अलग करता है, है ना। तो अभी अभी अपन ने जो है यहाँ पे मिनिकॉय को मालदीव से अलग किया आठ डिग्री, और अब हम कावारती जो कि आपका अंडमान निकोबार में है, ये वाला जो द्वीप है, ये मिनिकॉय आइसलैंड को अलग करता है नौ डिग्री। नीचे वाला है आठ डिग्री, थोड़ा सा ऊपर चलेंगे नौ डिग्री, ठीक है ना। एक बार फिर से रिपीट करते हैं, फिर से एक बार रिपीट करते हैं ताकि याद हो जाए। मिनिकॉय आइसलैंड को मालदीव से अलग करेगा आठ डिग्री चैनल, उसके बाद मिनिकॉय को कावारती से अलग करेगा, मिनिकॉय को कावारती से अलग करेगा नौ डिग्री चैनल, मोस्ट इंपोर्टेंट, आठ डिग्री नौ डिग्री, ठीक है ना। चलिए अब हम चलते हैं आगे। अगला जो इंपॉर्टेंट हमारा फैक्ट है वो क्या है, लिटिल अंडमान, लिटिल अंडमान को ग्रेट निकोबार, ये है अंडमान और निकोबार, ऊपर वाला क्षेत्र अंडमान है, नीचे वाला जो एरिया है आपका निकोबार है। अंडमान निकोबार हमने फैक्ट याद किया था कि ऐसा कौन सा यूनियन टेरिटरी है जिसकी सबसे लंबी समुद्री सीमा है, जिसकी सबसे लंबी कोस्ट लाइन है, तो अंडमान निकोबार करीब वन नाइन टू जीरो है ना, करीब वन नाइन टू जीरो अपन ने देखा। चलिए, लिटिल अंडमान को ग्रेट निकोबार से अलग करता है कौन सा डिग्री चैनल, तो ये टेन डिग्री चैनल याद रहेगा। आठ डिग्री, नौ डिग्री, दस डिग्री, हमने तीनों याद कर लिए, ठीक है ना।
मिनिकोय को मालदीव से अलग करेगा आठ डिग्री, है ना। और उसके बाद मिनिकोय को कावारती से अलग करेगा नौ डिग्री, और लिटिल अंडमान को ग्रेट निकोबार, ये जो है लिटिल अंडमान है, है ना, सबसे नीचे वाला अंडमान लिटिल अंडमान है, इसको अलग करेगा आपका टेन डिग्री चैनल, ठीक है ना। बहुत आते हैं क्वेश्चन यहाँ से, बहुत ज्यादा पूछा जाता है। अब देखो हम यहाँ पर अंडमान और निकोबार, इस अंडमान को थोड़ा सा ध्यान से देखते हैं, यहाँ से कैसे फैक्ट जो है बन के निकल के आता है। ऊपर वाला जो एरिया है वो नॉर्थ अंडमान है, है ना। जब भी अपन यहाँ पर डायरेक्शन बनाते हैं तो ऊपर की नॉर्थ होती है, नीचे की साउथ होती है, ये ईस्ट हो जाएगा, ये वेस्ट हो जाएगा, ठीक है ना। ये नॉर्थ अंडमान है। उसके बाद हम चलते हैं, ये आपका मिडिल अंडमान हो जाएगा, ये नॉर्थ अंडमान हो जाएगा। स्वाभाविक सी बात है कि थोड़ा सा नीचे अपन आएंगे तो ये साउथ अंडमान हो जाएगा, है ना, नॉर्थ, मिडिल और साउथ। और इसके नीचे आप एक आइसलैंड देख पा रहे हैं, ये आपका कौन सा अंडमान है, ये लिटिल अंडमान है। इसको अपन क्या बोल रहे हैं, लिटिल अंडमान। फोकस करते चलो, ठीक है ना। लिटिल अंडमान सबसे नीचे है, बाकी नॉर्थ, मिडिल और साउथ। अब आपसे क्या पूछता है कि साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान, साउथ अंडमान सबसे नीचे वाला, लिटिल अंडमान ये आपका अलग से जो आइसलैंड है, है ना। तो इसके बीच में हम इसको क्या बोलते हैं, कौन सा पासेज बोलते हैं इसको, तो इसको हम डंकन पासेज के नाम से जानते हैं। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है। देखो थ्योरी पढ़ रहे हो आप, और थ्योरी का मतलब क्या होता है, थ्योरी को पढ़ते हैं पेशेंस के साथ, धैर्यता के साथ, है ना। जो आप यहाँ पर समय दे रहे हैं वीडियो को देखने में, जो फैक्ट आप पढ़ रहे हैं वीडियो में, वो फिर दोबारा ना पढ़ना पड़े, इसलिए हम जल्दी जल्दी हड़बड़ाहट नहीं करेंगे। हम ऐसा समय देंगे फैक्ट्स के लिए कि वो दोबारा ना देना पड़े, फिर हम सिर्फ उसको रिवीजन के तौर पे रखेंगे, ठीक है ना। चलिए, तो डंकन पासेज किस किस के बीच में है, ये हमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी था, है ना, जो कि आपका साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में। एक बार फिर से देख लो, साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच वाले, है ना, एरिया को अपन डंकन पासेज बोलते हैं। आपसे ऐसा भी पूछ सकता है कि डंकन पास किसको सेपरेट करता है, किसको अलग करता है, तो साउथ अंडमान को लिटिल अंडमान से सेपरेट करता है। अब अगला जो फैक्ट है वो है कोको आइसलैंड। आप देख पा रहे हैं, है ना। देखो थोड़ा सा फिर से हम लेके चलते हैं। ये अपना जो है अंडमान और ये निकोबार, अंडमान निकोबार, अंडमान से थोड़ा सा अगर अपन ऊपर चलें, थोड़ा सा ऊपर चलें तो ये हमें एक छोटा सा आइसलैंड देखने को मिलता है। इसे हम जो है कोको आइसलैंड कहते हैं। और मजे की बात यह है कि ये कोको आइसलैंड ये हमारे भारत का भाग नहीं है, है ना। भारत तो हमारा यहाँ से अंडमान से शुरू हो जाता है, और कोको आइसलैंड ये म्यांमार देश का है। इस आइसलैंड पर हक किसका है, म्यांमार का है, ठीक है ना। तो कोको आइसलैंड आपसे पूछता है, कोको आइसलैंड और जो हमारा नॉर्थ अंडमान है, कोको आइसलैंड जो हमारा नॉर्थ अंडमान है, है ना, इसके बीच है ना, ये जो है आपके दोनों सेपरेट हो रहे हैं। किससे सेपरेट हो रहे हैं? ये कोको चैनल से सेपरेट हो रहे हैं। जैसे अभी अभी अपन ने डंकन पासेज याद किया कि डंकन पासेज जो है वह आपका लिटिल अंडमान को साउथ अंडमान से अलग करता है, है ना, डंकन पासेज। ऐसे ही आपका हमारे हमारे जो नॉर्थ अंडमान है, है ना, और जो कोको आइसलैंड है म्यांमार का, इसको सेपरेट करता है आपका यहाँ पर कोको चैनल। तो कोको चैनल किन दो देशों के बीच में हो जाएगा? तो भारत और म्यांमार के बीच में हो जाएगा। अगर आइसलैंड की बात आ जाए तो आइसलैंड में हम कोको आइसलैंड और हमारा जो नॉर्थ अंडमान है, देखो वो क्वेश्चन कैसे देगा, क्वेश्चन इस प्रकार से देगा, Coco Island middle Andaman, Coco Island south Andaman, Coco Island north Andaman, Coco Island little Andaman. तो यहां पे फिर कंफ्यूजन हो जाता है कि यार नॉर्थ अंडमान पढ़ा था या फिर आ, हमने लिटिल अंडमान पढ़ा था। तो चीजों को थोड़ा सा देख के चलिए, यहीं पे याद करते चलिए। हम आपका समय जरूर लेंगे, लेकिन इस शिद्दत के साथ हम यहाँ पर याद करेंगे कि आपको कभी वो फैक्ट दूसरी जगह नहीं पढ़ना पड़ेगा, है ना। अब देखो यहाँ पे आपसे कई बार पूछा जाता है सरक्रीक को लेकर के, व्हाट इज सरक्रीक, है ना। ये सरक्रीक क्या है, ये कौन सी विवादित जगह है, सरक्रीक किन दो देशों के बीच में विवाद की स्थिति है, डिस्प्यूटेड मामला है, तो भारत और पाकिस्तान, भारत और पाकिस्तान। आप देखिए थोड़ा सा ये गुजरात वाला क्षेत्र है, ये कौन सा क्षेत्र है, गुजरात वाला। थोड़ा सा आप इस डायग्राम को देखिएगा, इस वाले डायग्राम को देखिए, ये है गुजरात, ये है गुजरात, है ना, गुजरात, ये हमारा गुजरात है, है ना। ये आपकी कच्छ की खाड़ी हो जाएगी, ये कच्छ की खाड़ी हो जाएगी और ये खंबात की खाड़ी हो जाएगी, है ना। हमने खाड़ियां याद कर ली है, है ना। चलिए, Gulf of Kutch, Gulf of Khambhat. फिर हमने भारत और श्रीलंका के बीच में मन्नार की खाड़ी याद किया था, याद है ना। और बांग्लादेश के नीचे पश्चिम बंगाल के थोड़ा सा साइड में हमने बे ऑफ बंगाल याद किया, बंगाल की खाड़ी। तो ये जो गुजरात का ये वाला जो ऊपर वाला तिकोना एरिया है, तिकोना ये वाला ऊपर वाला तिकोना जो एरिया है, इसको थोड़ा सा जूम किया गया है यहां पर। आप यहां पे इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिए। अब देखो ये बीच में जो है पानी वाला इलाका है, ये लैंड है, सरफेस है, थोड़ा सा ध्यान से देखने की जरूरत है। अब क्योंकि हमारा भारत ये चाहेगा या कोई भी देश ये चाहेगा कि हमारे देश की सीमा जो है वो थोड़ी सी दूरी तक हो, हम ज्यादा एरिया कवर करें जिससे हमारे देश का क्षेत्रफल ज्यादा हो, यानी कि हम अपना अधिकार ज्यादा ही जताना चाहेंगे। जैसे कोई जमीन पे कब्जा कर लेता है ना बिना वजह का कि भैया ये मेरे कब्जे की जमीन है, जबकि उसके पास कोई है ना यहाँ पर एविडेंस नहीं होता है, लिखित एविडेंस कि वो जमीन उसकी है। अब देखो तो आप यहाँ पे दो लाइन देख पा रहे हैं, एक रेड लाइन देख पा रहे हैं, ग्रीन लाइन देख पा रहे हैं। ये हमारा भारत है, ये हमारा पाकिस्तान है। ध्यान से देखिएगा, यहीं पे याद हो जाएगा। अब क्योंकि हम इंडिया वाले हैं तो हम चाहेंगे कि थोड़ा सा और पाकिस्तान की तरफ जाएं, हमारा एरिया और भी ज्यादा थोड़ा सा पाकिस्तान की तरफ हो। तो ये जो रेड लाइन है, है ना, the red line Is the border claimed by India, the red line है ना, in the border claimed by India. हम इंडिया वाले क्या क्लेम करते हैं कि भैया ये जो आ, हमारे देश की सीमा है वो यहां तक जा रही है, है ना। अब पाकिस्तान वाला क्या है, इधर आ जाता है, पाकिस्तान वाला इंडिया में आ जाता है, है ना, थोड़ा सा हमारी तरफ आ जाता है। और ये ग्रीन लाइन, अब ये जो ग्रीन लाइन है, green line is the border claimed by Pakistan, है ना, but disputed by India, but disputed by India. And जो रेड लाइन है, रेड लाइन जो है अपन क्लेम करते हैं but disputed by Pakistan. Pakistan कहता है कि नहीं भैया ये है सरक्रीक, इंडिया वाले कहते हैं नहीं भैया ये है सरक्रीक। समझ पा रहे हैं आप? तो यहाँ पे जो है एक सॉल्यूशन निकाला गया कि भैया ये जो डिस्प्यूटेड एरिया है इसका सॉल्यूशन क्या निकाला गया कि भैया इन दोनों के बीच की लाइन ले लो, है ना, ना तो आपका ना हमारा, हम दोनों का, ये जो ग्रीन और रेड लाइन है इसके बीच वाली लाइन बना लो एक, इसके इधर वाला जो एरिया है वो आपका है ना, और इधर वाला एरिया जो है वो इंडिया का। तो सरक्रीक, बस एग्जाम के पर्पज से अपने को इतना जानना है कि सरक्रीक किन दो देशों के बीच में विवाद है, भारत और पाकिस्तान, ठीक है ना। चलिए, तो ये आपको जो है डायग्राम के साथ अच्छे से याद हो गया होगा, है ना। Sir Creek में भी a small strip of water but it hold, है ना, ये आप जो है याद करके चलें। वैसे इतना ज्यादा अपने को नहीं पढ़ना है, है ना, वाटर वॉर कि भैया जो वाटर वॉर है किन दो देशों के बीच में, है ना। चलिए, तो ये जो हमारा सेट रहा आज का, हमने बहुत ही इंटरेस्टिंग यहाँ पर जो है फैक्ट जाने। हम geography इसी प्रकार से आपको जो है कराने वाले हैं। geography में अभी तक जितनी भी वीडियो हमने डाली है वो सारी की सारी आप देखते रहें, आपका पूरा का पूरा टॉपिक कवर हो जाएगा। जब कंप्लीट आप geography पढ़ लेंगे ना तो आपको इतना अच्छा महसूस होगा अंदर से कि अब मैं बहुत कुछ जानता हूं भारत के बारे में, है ना। अभी अपन जो है indian geography पढ़ेंगे, फिर वर्ल्ड geography बाद में पढ़ेंगे। थोड़ा सा समय जरूर लेंगे आपका, लेकिन सारे के सारे फैक्ट हम आपको क्लास में ही याद करा देंगे। आपको एक भी सेशन, एक भी वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, ठीक है ना। चलिए, सो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही और भी मजेदार फैक्ट्स के साथ। और हमारा थ्योरी का सेशन चल रहा है कंप्लीट geography. हम ऐसे ही आपको बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, है ना, और कंप्लीट जनरल अवेयरनेस कराने वाले हैं। तो वीडियो को स्किप नहीं करें, लास्ट तक देखें। देखो हमारी मेहनत को अप्रिशिएट जरूर कीजिएगा। ये जो प्रेजेंटेशन है ना, बनाने में बहुत मेहनत लगती है, बहुत समय लगता है, है ना, करीब दो से तीन घंटे की मेहनत होती है, तब जाकर के हम जो है क्लास अच्छे से कंडक्ट कर पाते हैं। तो आप जो है सेशन को लाइक जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, है ना। और आप अगले वीडियो अगले वीडियो में देखेंगे कि हम और भी अच्छे अच्छे फैक्ट लेके आएंगे। भारत का विस्तार थोड़ा सा अभी लंबा चलेगा टॉपिक, क्योंकि सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहीं से पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो आप बने रहें, प्लेलिस्ट को आप जो है ज्वाइन कर लें, सारी की सारी वीडियो देखते रहें, आपका कंप्लीट यहाँ पर थ्योरी हो जाएगा। बाकी हमारी सुबह नौ बजे, रात को ग्यारह बजे अनअकैडमी ऐप पर क्लास चली रही है, आप वहां पर जो है रिवीजन कर सकते हैं, वहां पे पी वाई क्यू सेशन हमारे चल रहे हैं। चलो तो मिलते हैं अगले धमाकेदार वीडियो के साथ, ठीक है ना, बने रहो। Thank you very much, bye bye, टेक केयर, लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा, ठीक है ना, कि सर बहुत अच्छा थ्योरी पढ़ा रहे हैं, बहुत अच्छी मेहनत कर रहे हैं सर, है ना। तो सारे के सारे फैक्ट जान लो, कंप्लीट थ्योरी कर लो, कंप्लीट सिलेबस कर लो, टॉपिक क्लियर कर लीजिए, कॉन्फिडेंस आएगा, है ना, ठीक है। चलो bye bye, take care, thank you very much, let's crack it.